Study hack with MAHAK channel में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि इससे प्रीवियस वीडियो में हमने centralize architecture in the D B M S को रीड किया था, आज हम करने जा रहे हैं next topic which is client server architecture, जो थोड़ा सा ही डिफरेंस है लेकिन अपोजिट है किससे, सेंट्रलाइज कंप्यूटर सिस्टम से। अब जैसे कि इसके अंदर में नेम से सजेस्ट कर रहे हैं हमें कि client server architecture, कि इस आर्किटेक्चर में क्या होगा, एक तो क्लाइंट होगा और दूसरा सर्वर होगा, इसलिए इसको हम टू टायर भी बोलते हैं। One tier is client and second is server. तो ये है इसका diagram client and server architecture का। क्या है यहाँ पर, ये हमारे पास कंप्यूटर सिस्टम है। कंप्यूटर सिस्टम में जो एक लाइन है which is connected to the network, इसको हम क्या बोलेंगे, क्या है ये हमारे लिए जो लाइन जा रही है मिडल में which is network, network है। इस नेटवर्क के थ्रू ही क्लाइंट और सर्वर आपस में क्या है, कनेक्टेड है। ये तो है हमारा क्लाइंट, और जो हमारे पास कंप्यूटर सिस्टम है इसी को हम बोलेंगे सर्वर। ये है हमारा सर्वर और सर्वर के साथ ये है क्लाइंट्स। जितने भी क्लाइंट्स हैं वो नेटवर्क के थ्रू सर्वर से कनेक्टेड होंगे। अब इसकी हम डेफिनेशन,
हमारे channel study hack with Mahak को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बाकी सभी डिवाइसेस से भी सब्सक्राइब करा सकते हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत ज़रूरी हैं। Then comment करें।
In the client server technology, there is a server system acts as a computer database management system and some clients or the computers are connected with the server through the network interface. इसमें क्या है, वो सेम चीज बोल रहा है ये कि client server टेक्नोलॉजी में क्या होता है, एक सर्वर होता है। सर्वर कौन होता है, जो हमारा database मैनेजमेंट सिस्टम की तरह काम करता है। database मैनेजमेंट सिस्टम की तरह काम कौन कर रहा है, ये हमारा कंप्यूटर सिस्टम कर रहा है, इसी को हम सर्वर बोलेंगे। और इसमें हमारे पास कुछ क्लाइंट्स भी होते हैं। क्लाइंट्स मीन्स ये भी कंप्यूटर सिस्टम ही होते हैं। क्लाइंट्स मीन्स यहाँ कोई पर्सन नहीं है, ये भी कंप्यूटर सिस्टम है, लेकिन जो नेटवर्क के थ्रू इतने बड़े database पर सर्वर के साथ कनेक्टेड है। नेटवर्क इंटरफेस, जो नेटवर्क इंटरफेस के थ्रू कनेक्टेड है। Components of the client server architecture, कि client server architecture का कंपोनेंट्स कौन से कौन से होते हैं। एक तो इसके अंदर सर्वर है, जैसे कि हमें डायग्राम में चेक कर लिया था हमने, एक तो सर्वर है, फिर क्लाइंट है और एक है हमारे पास नेटवर्क। को देखते हैं सर्वर क्या होता है। It is a D B M S itself, it suppose all the functionality of the D B M S. We have to install the components of the D B M S server on the server machine. This server machine will monitor all the clients. Server can distribute the workload to other computer client, must obey their services. इसका मतलब क्या कहना चाहता है कि जो सर्वर होता है ना, वो अपने आप में एक database मैनेजमेंट सिस्टम होता है जो डेटा को मैनेज करता है। जितने भी हमारे पास फंक्शनैलिटीज होती है ना DBMS की, जो DBMS करता है database मैनेजमेंट सिस्टम, वो सारा काम अकेले कौन कर लेता है, सर्वर कर सकता है। We have to install the components of the D B M S server on the server machine. मतलब अगर हमें सर्वर का यूज करना है ना, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, database मैनेजमेंट सिस्टम के जितने भी कंपोनेंट्स हैं ना, उसको हमें सर्वर मशीन पर अटैच करना पड़ेगा, मतलब इंस्टॉल करना पड़ेगा। This server machine will monitors all the clients. जो ये सर्वर मशीन होगी, कंपोनेंट इंस्टॉल होने के बाद सर्वर मशीन क्या करेगी, जितने भी हमारे पास क्लाइंट्स हैं जो अदर कंप्यूटर सिस्टम्स हैं उनको वॉच करेगी, उनको मॉनिटर करेगी। Server can distribute the workload to other computer client must obey the server. तो जितने भी हमारे पास बाकी सर्वर सिस्टम्स होंगे ना, कंप्यूटर सिस्टम्स होंगे, उनको क्या करना पड़ेगा, सर्वर को ओबे करना पड़ेगा। जो सर्वर के रूल एंड रेगुलेशन है उनको फॉलो करना पड़ेगा। अब जैसे कि इस डायग्राम में दिख रहा होगा आपको, डायग्राम में क्या है, यहाँ पर D B M S है, D B M S, और D B M S के दो साइड्स होते हैं। कौन से कौन से साइड्स हैं हमारे पास D B M S के? एक तो है हमारे पास सर्वर साइड और दूसरी कौन सी है, क्लाइंट साइड। एक तो है सर्वर साइड और दूसरी है हमारे पास क्लाइंट साइड। अब इसकी एक साइड तो हमने रीड कर ली, सर्वर साइड क्या होती है। अब हम देखते हैं क्लाइंट साइड क्या होती है, मींस क्लाइंट क्या होता है। Client machine is a personal computer or the workstation which provide the services to the server and the user. It must obey the services and client component of the D B M S are installed at the client side. Client are talking instruction for the server and must reply the server. When any user want to execute a query, all the components user want to execute a query of all the client machine, the client first take the data from the server and then execute the query and return the result to the server. अब क्या फंक्शनिंग होती है इसके अंदर देखते तो रीड करते हैं हम। client server जो मशीन होती है ना, क्लाइंट मशीन होती है, एक तो होती है सर्वर मशीन, जो सर्वर क्या करेगी, जो भी सर्वर के रूल एंड रेगुलेशंस होते हैं वो सबको फॉलो करने पड़ेंगे जो उसके क्लाइंट्स हैं। अब क्लाइंट मशीन में क्या होता है, ये कोई पर्सनल कंप्यूटर भी हो सकता है या कोई वर्क स्टेशन भी हो सकता है, जो सर्वर को और यूजर को दोनों को ही क्या करेगा, सर्विस प्रोवाइड करेगा। सर्वर को भी सर्विस प्रोवाइड करेगा और यूजर को भी। It must obey the server, इसको सर्वर को क्या करना पड़ेगा, ओबे करना पड़ेगा। और जो क्लाइंट के कंपोनेंट्स है ना, उनको हम क्लाइंट साइड पे इंस्टॉल करेंगे। जो सर्वर के कंपोनेंट है उसको हम सर्वर मशीन पर इंस्टॉल करते हैं और जो क्लाइंट के कंपोनेंट्स हैं उसको हम क्लाइंट मशीन पर इंस्टॉल करते हैं। And must reply the server, मतलब client talking the instructions to the from the server, जो सर्वर इंस्ट्रक्शंस देगा ना क्लाइंट को, उसको उसको फुलफिल करना पड़ेगा और फुलफिल करने के बाद उसको रिप्लाई भी करना पड़ेगा सर्वर को। When any user want to execute a query, जब किसी भी यूजर को अगर कोई क्वेरी को एग्जीक्यूट करवाना है ना, a query all the client machine, the client first take the data from the server. तो जो क्लाइंट है वो क्या करेगा, सबसे पहले सर्वर के पास जाएगा, यूजर की क्वेरी लेगा, उसको एग्जीक्यूट करेगा, एग्जीक्यूट करने के बाद वापस से रिजल्ट को किसको दे देगा, ये सर्वर को। मतलब यूजर है, उसने क्या करा, यूजर ने सर्वर पर क्वेरी डाली, अब क्लाइंट क्या करेगा, यहाँ से सर्वर के पास जाएगा, सर्वर से क्वेरी लेगा, क्वेरी लेने के बाद उसको एग्जीक्यूट करके वापस सर्वर को दे देगा और सर्वर किसको दे देगा, यूजर को।
अब इस आर्किटेक्चर का जो थर्ड कंपोनेंट है वो कौन सा है? Network interface. Network interface क्या होता है? Clients are connected to the server via the network interface. Clients are connected to the server via the network interface. Using the network interface, server can done its application on the client machine. अब इसका क्या मतलब है? Client are connected to the server. Client जो है वो सर्वर से कनेक्टेड है, इतना हमें पता है, लेकिन किसके थ्रू कनेक्टेड है वो है network interface. Using the network interface server can do its application on the client machine. अब नेटवर्क इंटरफेस का यूज करके जो सर्वर होता है ना वो क्या करेगा, can do its application, अपने सभी काम को परफॉर्म करेगा क्लाइंट मशीन पे। एडवांटेजेस क्या होती है इस आर्किटेक्चर की? It increases the overall performance of the D B M S. ये इसने क्या कर दिया, इस आर्किटेक्चर ने D B M S के जितने भी फंक्शंस थे उनकी परफॉर्मेंस को, ओवरऑल परफॉर्मेंस को इंक्रीज कर दिया। Workload can be distributed among all the clients. अब वर्कलोड जो है सिर्फ एक कंप्यूटर सिस्टम पे नहीं है, एक सर्वर पे नहीं है, बल्कि डिफरेंट डिफरेंट कंप्यूटर सिस्टम्स पे है। सबको क्या है, वर्कलोड जो है डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है। It can be use to develop the highly complex application. इसका हम यूज क्यों करते हैं? जो हाईली कॉम्प्लेक्स एप्लीकेशंस हैं उनको बिल्ड करने में, उनको डेवलप करने में हम इसका यूज करते हैं इस आर्किटेक्चर का। Single copy of the D B M S is share. D B M S की एक सिंगल कॉपी जो है वो सब जितने भी क्लाइंट्स हैं उन सबके पास शेयर होगी। It it reduce the cost of disk space. इससे क्या हुआ, जो सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस में हमें रखना पड़ता था ना डेटा को स्टोर करके database की तरह, उसको नहीं रखना पड़ेगा। इसके लिए हमने क्या कर दिया, डिस्क स्पेस को जो है उसकी कॉस्ट को भी क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया, डिक्रीज कर दिया। Clients which different operating system can be connected with the other. जो क्लाइंट्स हैं वो डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ कनेक्टेड हैं ईच अदर। मतलब जैसे हमने रीड किया था कि एक नेटवर्क जा रहा है, ये नेटवर्क है हमारे पास, इस नेटवर्क में जो भी कनेक्टेड होगा ना क्लाइंट, किससे कनेक्टेड होगा, वो सर्वर से। तो वो यही कह रहा है कि ये नहीं है कि क्लाइंट सिर्फ सर्वर से कनेक्टेड है, ऐसा भी हो सकता है कि हमारे पास नंबर ऑफ क्लाइंट्स है, वो सब क्लाइंट्स भी क्या है आपस में इंटरेक्ट कर सकते हैं और कनेक्टेड है। नेक्स्ट आता है disadvantages of this architecture.
हमारे channel study hack with Mahak को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बाकी सभी डिवाइसेस से भी सब्सक्राइब करा सकते हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत ज़रूरी हैं। Then comment करें।
There is an possibility of the error network interface. ऐसा भी हो सकता है कि नेटवर्क इंटरफेस में भी एरर आ जाए जिसके कारण वो आपस में इंटरेक्ट ना कर पाए सर्वर एंड क्लाइंट या other client. It is a type of centralised computer system where is a client depend upon the single server. ये एक सेंट्रलाइज कंप्यूटर सिस्टम की तरह ही है जिसमें क्या होता है, सर्वर पे जितने भी क्लाइंट्स होंगे वो सिर्फ एक सर्वर पे डिपेंड कर रहे हैं। क्रैश और fail, there is a loss of data. अगर सर्वर ही क्रैश हो जाता है या फेल हो जाता है तो जितना भी हमारे पास डेटा है ना वो सब क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। हमारा client server architecture in D B M S. अगर इस वीडियो को समझने में आपको कोई भी परेशानी आती है then आप हमें कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching my video.